हे गाइस क्या हाल चाल सबके। तो गाइस फाइनली BGMI 3.4 का अपडेट आ चुका है और आज करेंगे हम इसको अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल। जैसे कि हर अपडेट आता है तो हम लोग आपको एमुलेटर के ऊपर किस तरह से इंस्टॉल करना है उसकी एक वीडियो देते हैं। तो इस अपडेट को भी हम लोग फटाफट से इसको इंस्टॉल करते हैं, जानते हैं इसका प्रोसीजर क्या है। बहुत ही आसान सा तरीका, आप इजीली अपने पीसी के अंदर इसको रन कर सकते हैं। तो और गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस यही है कि वीडियो पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। सबसे पहले हम लोग क्रोम को खोल लेंगे और यहाँ पे क्रोम को खोलने के बाद आपने यहाँ पे टाइप करना है MuMu Player. सो गाइस पहले वाला अगर वर्जन रहेगा आपके पास तो उसको आपने इंस्टॉल कर देना पहले ही, क्योंकि हम लोग नया सब कुछ डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग जो इस साइड पे चले जाएंगे MuMu Player के अंदर ट्वेल्व के ऊपर जो है वहाँ पे अपन लोग डाउनलोड के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम लोग क्लिक करते थे हमारा डाउनलोड ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। तो यही वर्जन है अभी फ़िलहाल तो वर्क कर रहा है जो अच्छी तरह से अच्छी तरह से। सो गाइस यहाँ पे हमारा डाउनलोड हो गया, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। और मैं सजेस्ट करूँगा कि गाइस आप जो इसको सी ड्राइवर में ही करें, अगर आपके पास एस एस डी है तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो, बढ़िया मतलब परफॉर्मेंस आपको देखने। तो यहाँ पे हमने इसको इंस्टॉल कर लिया, तो ये इंस्टॉल हो रहा है अभी। तो आप देख लीजिए यहाँ पे इंस्टॉल, तो जब तक ये इंस्टॉल हो रहा था हम लोग एक और काम कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग को जो हमारे एक फोल्डर के अंदर जाना है, तो यहाँ पे मैं आपको एक जिप फाइल दूंगा जो आपको मेरे को ड्राइव में अंदर लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन में, उसमें जाना है। वहाँ पे जाके ये फाइल को डाउनलोड करना है। इसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ फाइल्स बन जाएंगी। ये सारी फाइल्स की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है अभी। तो ये इस तरह से इस फोल्डर को जब एक्सट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पे सारी फाइल्स बन जाएगी। ये जो फोल्डर है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला है, मैं वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगी। और डाउनलोड करने के बाद आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, जैसे मैंने आपको बता दिया। तो ये अब तक इंस्टॉल हो रहा है तो उसको देखते हैं हम। तो ये इंस्टॉल हो चुका है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ मैं। तो जैसे ये डाउनलोड हो जाता है गाइस, तो अब हम इसको एक्सेप्ट करके तो हम इसको ऑन कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक सेटिंग्स कर लेते हैं थोड़ी बहुत। यहाँ पे सेटिंग जो है दो सेटिंग रहती है गाइस, ऊपर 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 वाला मैं सजेस्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप लोग स्ट्रीमिंग वगैरह नहीं करते तो आप ऊपर वाला स्ट्रीमिंग करते तो ऊपर वाला फर्स्ट ऑप्शन ही सिलेक्ट करिए। अगर आप स्ट्रीमिंग नहीं करते तो आप नीचे वाला भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बट दोनों ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते देख सकते हैं, बट कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। बट मैं यहाँ पे फर्स्ट वाले को ऑप्शन को ही सिलेक्ट किया है। यहाँ पे मैं अपने कस्टम करके इसको सोलह सोलह कोर दे देता हूँ सीपीयू को। इस तरह से आप जो मैं सेटिंग्स यहाँ पे बता रहा हूँ आप इसको कॉपी कर लीजिए। सेम जो चीज़ ज़रूरी रहेगी मैं आपको बता दूंगा। वैसे इसके बारे में आपको पता ही, अगर आप एमुलेटर प्लेयर हो तो <laughs> कुछ बताने की ज़रूरत है नहीं है। बट यहाँ पे आने के बाद ठीक है, यहाँ पे हम थोड़ा सा ये ब्राइटनेस को कुछ करने के लिए यहाँ एफ पी एस सेटिंग है ना जो, इसको हम लोग प्लस कर देंगे। तो ये इतना हो गया। तो और कुछ ज़्यादा डिस्टर्ब करने की किसी चीज़ को ज़रूरत नहीं है। ये सब जो चीज़ें मेन मेन है वो ऑलमोस्ट सिलेक्टेड है, कुछ रहेगी तो हम हम चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सेटिंग को आप सेम कॉपी कर लीजिए। यहाँ पे हेडफोन का ऑप्शन है, आप अपने हेडफोन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो मैं यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं करने वाला। तो आप सिलेक्ट कर लेना अपना हेडफोन। अब यहाँ पे यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, तो यहाँ पे गाइस जो मॉडल नंबर है ना मोबाइल का, यहाँ पे सैमसंग आपने टाइप कर लेना है और सैमसंग के बाद S twenty two four twenty four ultra select कर लेना। और ये जो मॉडल मैं सबमिट कर रहा हूँ, मतलब जो सबमिट कर रहा हूँ, फिल कर रहा हूँ, तो वो कर देना आपने। तो ये सबसे ज़रूरी जो चीज़ है इसको नोट करना है, रूट परमिशन। रूट परमिशन को इनेबल करोगे आप, ऑन करोगे तभी जाके ये गेम वर्क करेगी। तो इसको ज़्यादा से अपने टिक मार्क कर देना है, इसको ऑन कर देना है। क्लिक कर दिया हमने, ये सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पे अगर सेव करके रीसेट कर देंगे, ये हमारा emulator फिर से स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे ये स्टार्ट हो जाता है गाइस, अभी हमने आना है प्ले स्टोर के ऊपर। और प्ले स्टोर के ऊपर जाने के बाद आपने एक बार अपने आईडी को लॉगिन कर लेना, जो भी आपके पास आईडी है। तो यहाँ पे हम लोग बीजीएम सर्च कर लेते हैं। जैसे बीजीएम सर्च करते तो आपको बताइए ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाता है। जैसे डाउनलोड स्टार्ट हो जाता है, इसका रिसोर्स पैक पैक, पैक आपने डाउनलोड कर लेना है। और होने के बाद जब पूरा कंप्लीट हो जाता है, आपने लॉगिन नहीं करना है, इसको कट कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद गेम को एक बार स्टार्ट होने दीजिए और जैसे होता है आप एग्री के ऊपर क्लिक करके इसको कट कर दिए। अब यहाँ पे ऊपर की साइड में आप तीन लाइन देख रही है आपको, और इसके उसके साइड में आपको दिखेगा यहाँ पे ए पी के इंस्टॉल। जैसे ही आप ए पी के इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करोगे तो ये आपको वही जिप फाइल के अंदर लगेगा जो शुरू में हमने एक्सट्रैक्ट की है। तो वहाँ पे जाने के बाद आपने सिर्फ कुछ ज़्यादा चीज़ों को डिस्टर्ब नहीं करना। वहाँ पे जाने के बाद जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो फोल्डर दिख रहे हैं ना, ये है, यह एक मिनट, रूट एक्सप्लोर, रूट वाले फोल्डर को और फॉल फिक्सर को आपने दोनों को एक एक क्लिक कर लेना। दोनों को एक साथ क्लिक कर लीजिए और ओपन कर दीजिए और डायरेक्टली आपके आ, ये इंस्टॉल हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे इसके MuMu Player के अंदर ये इंस्टॉल हो चुके हैं। तो इसको होने के बाद सबसे पहले रूट को ऑन कर लेंगे, रूट परमिशन को, इसको मेंबर फॉर चॉइस इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ये होने के बाद बस इसको कट कर दीजिए, क्योंकि अभी हमें इसको ऑन ही करना है, अभी परमिशन बाद में कर देंगे, परमिशन ऑन कर देनी, सॉरी। फिक्सर को भी हम ऑन करेंगे, फिक्सर को आपने ऑन कर देना है एक बार। ऑन करने के बाद आप राइट स्क्रॉल करेंगे आप कर्सर से, तो साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे अलाउ कर देना है। इस परमिशन को अलाउ करना बहुत ही ज़रूरी है, तो इसको बंद कर देते हैं। एक मिनट, ये बंद ऐसे ही नहीं होता, इसके ऊपर, अरे किधर गया, हाँ, इसको फिर से क्लिक करेंगे, डायरेक्ट कट कर देते। हाँ, यहाँ से आने के बाद आपने एक बार फिर से इसको ऑन ऑफ कर देना। तो यहाँ पे हमने इसको ऑफ कर दिया, ठीक है। ऑन ऑफ करना ज़रूरी है क्योंकि अपनी परमिशन को जो है अपने को परमिशन अलाउ करनी ही पड़ती है। अब यहाँ पे होने के बाद इतना काम हो गया, अब यहाँ पे हमें मिनिमाइज़ करना है। मिनिमाइज़ होने के बाद हमने फिर से यहाँ पे अपनी एक फोल्डर के अंदर जाना है। यहाँ पे जाने के बाद डी फोल्डर के वही फाइल के अंदर जो जिप फाइल मैंने शुरू में बोली थी वहाँ पे जाना है। वहाँ पे जाने के बाद आपने जहाँ जहाँ पे हमने उस फाइल को एक्सट्रैक्ट किया था वहाँ पे हमारे जो फोल्डर रहेगा, एक मिनट, जो हाँ जो फर्स्ट वाली है ना लिब और लिब फाइल है दोनों, इन दोनों फाइल्स को आपने कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट के अंदर जाना है, मोमो शेयर फोल्डर के अंदर डॉक्यूमेंट डाउनलोड के अंदर जाना है। यहाँ पे आने के बाद इसको कॉपी पेस्ट करके रिप्लेस कर देना है। ये सेम मेथड वही है गाइस जो 3.3 के अंदर हमने अप्लाई किया है, सेम वैसा ही है। अगर आप वीडियो नहीं भी देखोगे, वैसे वीडियो पे आए हो तो आप देख ही जाओगे, बट वो सेम ही प्रोसीजर है, कोई इशू नहीं है।
तो इसको कॉपी पेस्ट एक बार करना है, इसके बाद इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं हमें पड़ेगी। तो होने के बाद हमने इसको कट कर दिया, फिर से हम लोग हमारे emulator के अंदर आ जाते हैं। अब यहाँ पे हमने रूट पर एक्सप्लोर को ऑन करना है और यहाँ पे जाने के बाद हमने स्टोरेज के ऊपर क्लिक करना है। सबसे पहले स्टोरेज के ऊपर क्लिक करोगे, डाउनलोड के अंदर जाओगे, क्योंकि हमने फाइल जो अभी अभी कॉपी की है वो हमारे डाउनलोड के अंदर हमने पेस्ट की है, रिप्लेस की, जो भी आपको पता ही है। तो यहाँ पे फाइल के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, होल्ड करेंगे मतलब, तो ये अपने आप ही हो जाता है। तो यहाँ पे होने के बाद हमारी कॉपी होगी। यहाँ पे जाने के बाद डाटा के अंदर जाएंगे, फिर से नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद फिर से डाटा के अंदर जाएंगे, सबसे लास्ट में जाना है आप पबजी वाले फोल्डर में। तो हम लोग नीचे जाते हैं, कहाँ गया कहाँ गया, हाँ ओके, ये जब कॉम पबजी मोबाइल है ना, तो इसके अंदर जाने के बाद अपने साइड में आपको दिख रहा है ये, यहाँ पे इसको क्लिक करके यहाँ पे हम कॉपी पेस्ट कर देंगे। तो ये, ये हर बार आपने करना है, जब भी आपने दिन में गेम स्टार्ट करना है या गेम आपकी बंद हो गई है ऑटोमेटिकली, कुछ भी हो गया है, तो आपने इसको कॉपी पेस्ट करके ही गेम को लॉगिन करना है, नहीं तो गेम लॉगिन नहीं होगी, याद रखना। तो ये कॉपी पेस्ट हो गया, दिन में कभी भी आपने ऑन करनी गेम तो इसको वो करना। अब गेम को हमने लॉगिन करना है, आप फेसबुक के साथ करना है, जिससे चाहे कर सकते हैं। मैंने फेसबुक के साथ लॉगिन करके रखा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मुझे इतना तो ट्रस्ट है कि ये इसमें आइडिया भी बैन नहीं होगी, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं खेल रहा हूँ। तो ये देखिए हमारी गेम है अभी। चलिए मैं इसको लॉगिन कर लिया, थोड़ा स्किप कर देता हूँ यहाँ पे। चलिए गेम हमारी स्टार्ट हुई, तो आप देख सकते हैं। तो गाइस हमारी गेम अपडेट हो चुकी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ अंदर जाके, ये देख सकते हैं आप हमारा न्यू वर्जन ट्रेनिंग ग्राउंड हम डाउनलोड कर लेते हैं फटाफट से, क्योंकि मैं एक मैच, मैच भी खेल के दिखाऊंगा। यहाँ पे हम लोग सेटिंग के अंदर जाके देखते हैं हम लोग कौन सी कौन सी सेटिंग ग्राफिक की देखने। तो गाइस देखिए स्मूथ पे एक्सट्रीम प्लस आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे। तो वीडियो को ध्यान से देख लेना यार, कोई इशू नहीं आएगा, पर लोग स्किप कर देते हैं तो दिक्कत हो जाती है, फिर बाद में चलती नहीं है, तो फिर मेरे को मैसेज करते हैं। तो वो सब, सब चीज़ों से समझ लिया करो, पहले ध्यान से देख लिया करो, तो कोई बड़ी बात नहीं है ये। तो चलिए ट्रेनिंग ग्राउंड हम लोग स्टार्ट। अब जब भी अपने गेम ऑन करनी है तो फिक्सर को ऑन कर, जब 90% के ऊपर हमारी आ जाती है। तो ये देखिए मैंने अभी जैसे ही ट्रेनिंग 90% आया था, अभी अपने फिक्सर को ऑन कर देना है। इस 80 भी आया तो भी कर देंगे, चलेगा। तो 90 80 के अंदर आता है तो आपने फिक्सर ऑन कर देना बैकग्राउंड, नहीं तो फिर गेम से चलती से बाहर हो जाओगे। तो ये बस इस तरह से सेटिंग कर लेनी है। तो गाइस आराम से आप कर सकते हैं। तो गाइस यही थी हमारी आज की ये वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना।